हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे बैंक निफ्टी के बारे में। जैसे कि आप देखेंगे एक बेहतरीन सा मोमेंटम हमें निफ्टी फिफ्टी में भी देखने को मिला है। निफ्टी फिफ्टी की मैं आपको अलग से वीडियो प्रोवाइड करूंगा। निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में भी आप देखेंगे मार्केट ने हालांकि यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग दी थी, लेकिन फिर अपने यहाँ पे मार्केट ने प्रीवियस डे लो का भी ब्रेकआउट दिया और प्रीवियस डे क्लोजिंग का भी ब्रेकआउट दिया और मार्केट ने प्रीवियस डे हाई का भी आपको यहाँ पे ब्रेकआउट दिया। निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में एक अलग मोमेंटम रहा, लेकिन वहीं पे बात करें अगर निफ्टी फिफ्टी की, निफ्टी फिफ्टी ने अपने ट्रेडिंग डे हाई का भी ब्रेकआउट दिया, प्रीवियस डे क्लोजिंग का भी ब्रेकआउट दिया और अपने प्रीवियस डे हाई का भी ब्रेकआउट दिया और एक काफी बेहतरीन मोमेंटम दिया। लेकिन बैंक निफ्टी ने भी काफी अच्छा बेहतरीन मोमेंटम दिया कि भाई ट्रेडिंग डे हाई का भी ब्रेकआउट दिया है, प्रीवियस डे क्लोजिंग का भी ब्रेकआउट दिया, लेकिन यहाँ पे काफी बेहतरीन लर्निंग्स छिपी हुई है। उन चीजों को थोड़ा सा हम डिटेल में समझेंगे। मैं आपको लॉजिक भी एक्सप्लेन करूंगा और इन चीजों को भी हम अब डिटेल में समझेंगे। लेकिन मैं आपको एक बार एक झलक दिखाता हूं कि हम डिस्कशन क्या करने वाले हैं। कितने लोगों ने इस ट्रेंड लाइन को देखा है। ध्यान से अगर आप देखेंगे, पहले जो एक रेजिस्टेंस जोन बना हुआ था मार्केट में, अब ब्रेकआउट मिलने के बाद ये आप ध्यान से देखेंगे एक सपोर्ट की तरह एक्ट किया इसने। अगर आप ऑब्जर्व करें, फिफ्टीन को ऑब्जर्व करो और सिक्सटीन को ऑब्जर्व करो, यहाँ पे मार्केट सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया। क्योंकि सिंपल सी चीज हम पहले से अच्छे तरीके से जानते हैं, बहुत ही बेसिक सी है। अगर कोई रेजिस्टेंस जोन है, ब्रेकआउट मिलता है तो एक सपोर्ट की तरह एक्ट करता है। नीचे आप देखेंगे नीचे सपोर्ट जोन ही बना हुआ है, मार्केट यहाँ पे पहले से सपोर्ट ले रहा है और आज भी सपोर्ट देखने को मिला है। तो इसका भी हम डिस्कशन करने वाले हैं, क्योंकि कल क्या रोल रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पे हमारे दो और इंपॉर्टेंट लेवल है जो हमने कल भी डिस्कस किए थे। एक तो है फोर्टी फोर थाउजेंड वन हंड्रेड वाला जोन और एक है फोर्टी फोर थाउजेंड वाला जोन। ये भी डिस्कशन हमने किया था। और मार्केट आपको कहां पे सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है, अराउंड फोर्टी फोर थाउजेंड one hundred के आसपास मार्केट आपको सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है और नीचे सपोर्ट लाइन भी है। समझ में आई चीजें? तो इसे हम थोड़ा सा डिटेल में डिस्कशन करेंगे कि नेक्स्ट ट्रेडिंग डे पे हमारी क्या तैयारी रहनी चाहिए, किस तरीके से हमें मार्केट को किस नजर से देखना चाहिए, उन सारी चीजों का ऑब्जर्वेशन करेंगे। लेकिन फिलहाल पहले हम यहाँ पे लॉजिक का डिस्कशन करते हैं जिसका आप बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे हम आ चुके हैं, यहाँ पे लॉजिक को प्रॉपर अच्छे तरीके से समझते हैं, उसके बाद हम बाकी का डिस्कशन करेंगे। उम्मीद है आपने अभी तक वीडियो को लाइक कर दिया होगा और नए हो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। आइए यहाँ पे सिनेरियो समझते हैं। ध्यान से ऑब्जर्व करो, कितने लोगों ने ऑब्जर्व किया जो मैं अभी ड्रॉ करूंगा वो कितने लोगों को दिखाई दिया। ये कुछ ऐसा कितने लोगों को दिखाई दिया, नहीं दिखाई दिया, अब दिखाई दे जाएगा। मैंने आपको चार पैटर्न्स बताए हुए हैं, ट्रायंगल वाले पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलके बना हुआ पैटर्न और पैरेलल पैटर्न। ये वाला पैटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ब्रेकआउट भी दिखाई दे रहा है, दिखाई दिया कोई बात नहीं। अगर किसी को ये नहीं दिखाई दिया कोई बात नहीं, घबराने वाली बिल्कुल भी बात नहीं। क्या किसी को ये दिखाई दे रहा है ये क्या है? ये क्या है? Previous day closing. क्या किसी को ये भी दिखाई दे रहा है ये क्या है? Previous day low. क्या किसी को ये भी दिखाई दे रहा है? भाई ये चीजें तो पहले से ही थी मार्केट में, ये तो साफ साफ दिखाई दे रही थी, क्योंकि कल हमने क्या डिस्कशन किया था कि मार्केट या तो प्रीवियस डे क्लोजिंग से अगर ऊपर है, इस वाले स्विंग का भी मार्केट ब्रेकआउट दे तो एक पॉजिटिव मोमेंटम की उम्मीद हमें हो सकती है। तो यहाँ पे ब्रेकआउट मिल रहा है, ये चीजें समझ में आ रही है। चलो अगर किसी को ये भी नहीं दिखा, अगर ये भी नहीं दिखा कोई बात नहीं, नहीं दिखाई दिया, ये क्या है? ये मार्केट ने ट्रेडिंग डे हाई बनाया। ये क्या बनाया? ट्रेडिंग डे लो बनाया। कि भाई या तो मार्केट ट्रेडिंग डे लो को निकाले, क्योंकि अगर ट्रेडिंग डे लो को निकालता है तो ऑटोमेटिकली प्रीवियस डे लो को भी निकाल देता है। काफी बेहतरीन यहाँ पे दो सेटअप बन रहे हैं भाई, प्रीवियस डे लो का भी ब्रेकडाउन मिल जाएगा और ट्रेडिंग डे लो का भी ब्रेकडाउन मिल जाएगा। लेकिन क्या ऐसा हुआ? नहीं। अगर ऐसा होता तो हम नेगेटिव साइड अपॉर्चुनिटीज के बारे में सोचते। ऊपर मार्केट ने क्या निकाला? ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दिया है मार्केट ने, और आपको एक काफी बेहतरीन मोमेंटम भी दिया है। यहाँ पे मार्केट क्यों रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है? कल डिस्कशन किया गया था कि पहला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस आपके लिए क्या बनेगा? प्रीवियस डे हाई बनने वाला है। क्या मार्केट ने उसी जोन पे रिजेक्शन लिया? बिल्कुल लिया है, लेकिन उससे पहले आपको एक मोमेंटम दिया है। अब मैं आपको क्या कहता हूं, देखो आपको कोई भी सेटअप पता हो, कोई भी स्ट्रेटजी पता हो, तो बेहतर क्या रहता है? बेहतर ये रहता है कि उस स्ट्रेटजी, उस सेटअप को आपको कब अप्लाई करना है, कब उसके साथ कम क्वांटिटी में काम करना है, कब उसके साथ ज्यादा क्वांटिटी में काम करना है, ये ऑब्जर्वेशन आपको होने चाहिए। ये चीज मैंने आपको समझाई हुई है। इसके साथ साथ मैंने आपको एक चीज और समझाई हुई है। अगर आप ध्यान से देखेंगे, मैंने यहाँ पे बहुत सारे डिस्कशन किए हैं। पहले डिस्कशन की बात करें, यहाँ पे मैंने आपको एक पैटर्न दिखाया, ठीक है, तो यहाँ पे आपको पैटर्न का ब्रेकआउट मिल रहा है, एक यहाँ पे सेटअप बन रहा है। दूसरी चीज, यहाँ पे आपको ट्रेडिंग डे हाई का भी ब्रेकआउट मिल रहा है, एक ये सेटअप बन रहा है। तीसरा सेटअप, भाई यहाँ पे मार्केट प्रीवियस डे क्लोजिंग का भी ब्रेकआउट दे रहा है, प्लस जो ये मार्केट ने स्विंग बनाया हुआ है, जो कि हम कल डिस्कशन कर रहे थे, इसका भी आपको ब्रेकआउट मिल रहा है। आपको तीन तीन कंफर्मेशन मिल रहे हैं।
तो इससे ज्यादा क्या चाहिए? इसका मतलब एक पॉजिटिव मोमेंटम की उम्मीद है। भले ही स्टॉप लॉस हिट हो जाए वो एक अलग केस होता है, क्योंकि कोई भी स्ट्रेटजी हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं होती है, ये हम अच्छे तरीके से जानते हैं। लेकिन आपको ये भी कंफर्म कर रही है, ये भी कंफर्म कर रही है, ये भी कंफर्म कर रही है, तो इसका मतलब रिस्क लिया जा सकता है। पॉसिबिलिटी हम एक रिस्क ले सकते हैं प्रॉपर स्टॉप लॉस लगा के। अब यहाँ पे अगर बाई चांस मानते एक ही सेटअप बनता या फिर फेक ब्रेकआउट या फेक ब्रेकडाउन मिलने के चांसेस रहते, तो यही तो चीज हमें ऑब्जर्व करनी होती है कि भाई कब हमारी किस सिचुएशन में कितनी क्वांटिटी के साथ, यहाँ पे हम फुल क्वांटिटी के साथ जा सकते थे। क्यों जा सकते थे? मैंने आपको कल एक और बात समझाई थी, अगर आपने कल वाले वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखा है, वहां पे हमने एक ऑब्जर्वेशन और किया था। क्या ऑब्जर्वेशन था वो? उस ऑब्जर्वेशन में हमने ये समझा था कि अगर मार्केट जिस ट्रेंड में है, पॉजिटिव ट्रेंड में है, अगर उसी ट्रेंड की डायरेक्शन में हमें कोई अपॉर्चुनिटी मिल रही है तो हम उसके साथ फुल क्वांटिटी के साथ काम कर सकते हैं। ये डिस्कशन किया था, ईमानदारी से बताना किया था कि नहीं किया था। दूसरा हमने क्या डिस्कशन किया था, सिर्फ अभी नहीं, मैं ये डिस्कशन पहले भी कई बार कर चुका हूं, आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएगी। दूसरा हमने डिस्कशन ये किया था, अगर मार्केट पॉजिटिव ट्रेंड में है लेकिन नेगेटिव साइड हमें अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रही है तो वहां पे हम हाफ क्वांटिटी में काम करेंगे, क्योंकि हम ट्रेंड के अपोजिट जाने की कोशिश कर रहे हैं। ज्यादातर ये भी डिस्कशन किए गए हैं, ट्रेंड is your friend. भले ही हम ट्रेंड की डायरेक्शन में भले ही हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाए, लेकिन वहां पे हम फुल क्वांटिटी के साथ काम कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट भी उसी डायरेक्शन में जा रहा है, अपॉर्चुनिटी भी उसी डायरेक्शन में जा रही है, और यहां तो तीन तीन जगह से कंफर्मेशन मिल रहा है। समझ में आया कि नहीं? पूरी चीजें समझ में आया कि नहीं? अब रोल क्या है, जो मैंने शुरुआत में ही आपको ट्रेंड लाइन दिखाई थी, एक झलक मैं फिर से आपको दिखा देता हूं, इससे माइंड में आपको रिमाइंडर आ जाएगा कि किस ट्रेंड लाइन का ये ट्रेंड लाइन। अब इन ट्रेंड लाइन का रोल आता है। यहाँ पे मैंने आपको समझाया था ये सपोर्ट जोन है, ठीक है। बात हो रही है फिफ्टीन और सिक्सटीन की। पहले एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन था, ब्रेकआउट मिला, सपोर्ट जोन बन गया, क्योंकि हम सिंपल सी चीज जानते हैं रेजिस्टेंस से ब्रेकआउट मिलेगा तो उसकी सपोर्ट होने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है और वो सपोर्ट की तरह एक्ट भी करता है। कई बार ऐसा केस भी मैंने आपको दिखाए हैं कि जितना मजबूत सपोर्ट रहता है उतना ही मजबूत वो एज ए रेजिस्टेंस भी एक्ट करता है ब्रेक होने के बाद। समझ में आई चीजें? ये मैं क्यों समझा रहा हूं आपको, क्योंकि यहाँ पे अब काफी लोगों को यही कंफ्यूजन हो जाता है। इसलिए मैं क्या कहता हूँ, ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ करके रखो, अपने लेवल्स भी ड्रॉ करके रखो, जिससे आपको पता लगता रहे कि मार्केट वहां पे रुक सकता है कि नहीं। अब आपको यहाँ पे आइडिया लग गया होगा कि यहाँ पे मार्केट क्यों रुक रहा है, ये कहाँ सपोर्ट ले रहा है, ये उसी ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट ले रहा है जो वो ट्रेंड लाइन आ रही थी जो मैंने अभी आपको दिखाई।
भाई यहाँ पे हमने जूम किया हुआ है, यहाँ पे आप देखेंगे इसी ट्रेंड लाइन पे तो सपोर्ट ले रहा है। देखो कितना बेहतरीन रोल रहता है, इसलिए अलग अलग टैब में सारी चीजों को ड्रॉ करके रखा करो। तो यहाँ पे आज हमने क्या क्या डिस्कशन किया, सिंपल सी चीजें देखेंगे। एक तो ये ट्रायंगल का ब्रेकआउट मिला, प्लस ट्रेडिंग डे हाई का आपको ब्रेकआउट मिला, प्लस आपको यहाँ पे प्रीवियस डे क्लोजिंग से भी ऊपर मार्केट जाता हुआ आपको दिखाई दे रहा था, साथ ही साथ इस स्विंग का भी यानी कि प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग भी ब्रेकआउट मिल रहा था। दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं कि अभी भी पचास परसेंट का ऑफ चल रहा है, हमने उसे अभी तक खत्म नहीं किया है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। अपनी लर्निंग को इन, इन इंक्रीज करो, अपनी जो ये छुट्टियां हैं उन्हें टाइम स्पेंड करो कुछ नई चीजें सीखने के लिए। समझ में आई चीजें? आइए अब हम यहाँ पे एक नजर वनडे के टाइम फ्रेम पे भी डालते हैं। वनडे के टाइम फ्रेम पे डालना क्यों जरूरी है वो भी मैं भी आपको समझाता हूँ। जैसे कि हमने क्या डिस्कशन किया था, काफी दिनों से हम एक डिस्कशन करते हुए आ रहे थे कि हमारे लिए एक तो इंपॉर्टेंट लेवल हो गया ये वाला सपोर्ट जोन, इसमें आपके लिए है forty three thousand five hundred, इसके जस्ट ऊपर आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल है फोर्टी फोर थाउजेंड, उसके जस्ट ऊपर आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल है forty four thousand one hundred. ठीक है, ये भी हमने डिस्कशन किया था। मेन हमने फोकस क्या किया था, मेन हमने फोकस किया था इस वाले जोन में जो ये नीचे आपको दिखाई दे रहा है ये वाला जोन और फोर्टी फोर थाउजेंड वाला जोन, इस जोन पे हमने ज्यादा फोकस किया था। और क्यों फोकस किया था कि जब जब मार्केट इस जोन में रुकता है तो वो साइडवेज हो जाता है। ज्यादातर ये केस हमने देखा था मई और जून में, यहाँ पे आपको मार्केट साइडवेज होता हुआ दिखाई दिया था, ये ऑब्जर्वेशन किया था। अगस्त में भी हमने देखा था यहाँ पे आपको मार्केट साइडवेज होता हुआ दिखाई दिया था। और यहाँ पे आज भी मतलब इस मंथ में भी हमने कुछ ऑब्जर्वेशन किया है कि जब जब मार्केट इस जोन में रुका है आपको साइडवेज मोमेंटम्स यहाँ पे देखने को मिले हैं। ठीक है, लेकिन खुशी की बात क्या है, मार्केट इस जोन का दे चुका है ब्रेकआउट। तो फिर इसका हम डिस्कशन क्यों कर रहे हैं, सवाल ये भी उठ जाता है, क्योंकि अभी मार्केट इसी के आसपास है। भाई कहीं ना कहीं ये जो दो इंपॉर्टेंट लेवल थे फोर्टी फोर थाउजेंड वन हंड्रेड और फोर्टी फोर थाउजेंड, कहीं ना कहीं मार्केट इन पे सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। भाई अगर वो ब्रेकडाउन देके वापस इस जोन में आता है तो फिर से साइडवेज होने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है, इसलिए नजदीक है, इसलिए इनका दोबारा से आपको रिमाइंडर कराया गया है, जिससे कि अगर ब्रेकडाउन मिले तो आप इन पे नजर रख सके। चीजें क्लियर होगी कि नहीं, क्योंकि नीचे इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन जाएंगी। समझ में आ गई? आइए अब हम वहीं पे चलते हैं फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे और ऑब्जर्व करते हैं। दोस्तों अगर मजा आ रहा है तो वीडियो को लाइक करना और आप कमेंट करके भी बता सकते हैं एनालिसिस कैसे लग रहा है। तो सबसे पहले आपका आज का जो होमवर्क रहने वाला है, आप ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे। ये एक रेजिस्टेंस लाइन थी, दो दिन से सपोर्ट की तरह एक्ट कर रही थी, फिफ्टीन को भी सपोर्ट, क्योंकि फिफ्टीन को इसका ब्रेकआउट मिल गया था, सपोर्ट की तरह एक्ट किया, आज भी सपोर्ट की तरह एक्ट किया, आज ब्रेकडाउन मिल गया। नीचे ये सपोर्ट लाइन है, अभी भी सपोर्ट लाइन बनी हुई।
अब ये मदद हमारी कैसे करती है वो क्या, मैं इसे थोड़ा सा जूम कर लूं, ट्रेंड लाइन तो आपको दिखी गई, इसे जूम कर लेते हैं क्योंकि जो मैं समझाना चाहता हूं वो थोड़ा सा जब मार्केट जूम हो जाएगा वो चीजें आपको तभी दिखाई देगी। ठीक है, अब मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं, समझिएगा जो मैं समझाऊंगा। ये आपका क्या हो गया, प्रीवियस डे क्लोजिंग, ये आपका क्या हो गया, प्रीवियस डे लो, ये आपका क्या हो गया, एक ट्रेंड लाइन जो कि एक सपोर्ट लाइन। ठीक है, काफी लोग क्या करते हैं, इस चीज को मैं यहां ड्रॉ कर लेता हूं एक बार। ये प्रीवियस डे क्लोजिंग हो गया आपका, ये क्या हो गया, प्रीवियस डे लो हो गया, और ये आपकी ये सपोर्ट लाइन हो गई, ये वाली सपोर्ट लाइन। ठीक है, काफी लोग ध्यान नहीं रखते और वो कहते हैं कि भाई स्ट्रेटजी फेल हो गई या तरीके फेल हो गए। दरअसल उनका ऑब्जर्वेशन फेल होता है। भाई मैं आपको एक बात और हमेशा समझाता हूं कि मार्केट में जितनी अपनी ऑब्जर्वेशन पावर बढ़ाओगे, जितनी चार्ट रीडिंग आप बढ़ाओगे, उतना ही बेहतर आपके लिए अपॉर्चुनिटीज निकल के आती है। जैसे यहीं पे देखो, यहीं पे आपको ये वाली जो सपोर्ट लाइन है, अगर इसका ब्रेकडाउन मिला तो काफी लोग इसमें ट्रेड लेने जाएंगे। क्यों? क्योंकि ट्रेंड लाइन का एक सपोर्ट लाइन का ब्रेकडाउन मिला है, जो कि वैलिड भी है। इसीलिए हमने केस टू बनाया है। कोर्स में हमने आपको केस टू क्यों समझाया है? केस टू आपको इसलिए समझाया गया है कि भाई अगर नजदीकी सपोर्ट है तो ट्रेड को अवॉइड करो। यहां पे नजदीकी सपोर्ट कौन सा हो जाएगा भाई, प्रीवियस डे लो भी तो है। अब यहां पे आपको ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन मिल जाए और मार्केट प्रीवियस डे लो पे सपोर्ट लेके बाउंस कर जाए, तो जितने लोगों ने ट्रेंड लाइन के ब्रेकडाउन पे पोजीशन बनाई होगी नेगेटिव साइड, उनके स्टॉप लॉस हिट होंगे या वो ट्रैप हो जाएंगे। अगर वो स्टॉप लॉस मार्केट से मार्केट को दे के नहीं निकलेंगे तो वो ट्रैप हो जाएंगे। समझ में आ रहा है कि नहीं मैं आपको क्या समझा रहा हूं? तो इसलिए बेहतर क्या है, अगर मार्केट में नेगेटिव मोमेंटम आया फ्लैट ओपन होके, तो हमें इस सपोर्ट लाइन के साथ साथ प्रीवियस डे लो का भी ब्रेकडाउन चाहिए ही चाहिए। फिर से एक सवाल खड़ा हो जाता है, मान के चलो आपको प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन मिल गया, एक परसेंट हम सोच के चलते हैं मार्केट ने नेगेटिव मोमेंटम दिखाया, प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन मिल गया, तो क्या हम नेगेटिव साइड पोजीशंस ले सकते हैं? क्या नेगेटिव साइड अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं? फिर से वही सवाल खड़ा हो जाता है और जवाब इसका हमेशा की तरह क्या है, नहीं। क्यों क्यों नहीं है? क्योंकि नीचे एक और ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, राउंड लेवल भी है, फोर्टी फोर थाउजेंड का ये एक राउंड लेवल है। तो यहां से हमने क्या सीखा कि नीचे मल्टीपल सपोर्ट बैठे हुए हैं।
भाई या तो इस तरह का मोमेंटम आए, एक बड़ी कैंडल आए जो इन्हीं सपोर्ट जोन को ब्रेक करती हुई चले जाए, फिर एक रिट्रेसमेंट आए, प्राइस एक्शन बन जाए और मार्केट अपने ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन देके एक बेहतरीन सा प्राइस एक्शन बन के नेगेटिव मोमेंटम दिखाए, वो आपको अपॉर्चुनिटी दे सकता है। लेकिन वहां पे भी हम हाफ क्वांटिटी में काम करेंगे। क्यों काम करेंगे? क्योंकि ओवरऑल ट्रेंड पॉजिटिव बना हुआ है। समझ में आ रही है कि नहीं चीजें? देखो जो चीज समझ में ना आए कमेंट करके बिंदास बताया करो कि भाई ये चीज समझ में नहीं आई है। कि ज्यादा लोगों की समस्या होगी तो हम उसे डिस्कस जरूर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। उसे एक टॉपिक ही, अगर ज्यादा लोगों की समस्या है तो अलग से एक टॉपिक बना के उसे हम डिस्कस कर देंगे, ठीक है। तो यहां तक हमने क्या समझा कि भाई नीचे मल्टीपल सपोर्ट बैठे हुए, कौन कौन से सपोर्ट, क्या मैं इन सारी चीजों को हटा देता हूं एक बार जल्दी से ड्रॉ करते हैं और सारे सपोर्ट समझते हैं। पहला सपोर्ट क्या हो गया यहाँ पे, प्रीवियस डे क्लोजिंग। दूसरा सपोर्ट यहाँ पे क्या हो गया आपके लिए, ये हो गया। चलो प्रीवियस डे क्लोजिंग को आप एज ए सपोर्ट मत मानो कि भाई अगर ये यहाँ से नेगेटिव मोमेंटम दे दे तो एक ये रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, ठीक है। दूसरा सपोर्ट आपके लिए क्या हो गया, ये ट्रेंड लाइन, ठीक है। चलो पहला सपोर्ट आपके लिए क्या हो गया, ट्रेंड लाइन, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। दूसरा सपोर्ट आपके लिए क्या हो गया, forty four thousand one hundred. तीसरा सपोर्ट आपके लिए क्या हो गया यहाँ पे, प्रीवियस डे लो, ये वाला सपोर्ट। चौथा सपोर्ट आपके लिए क्या हो गया, फोर्टी फोर थाउजेंड का एक राउंड लेवल, ये वाला। और एक पांचवा सपोर्ट भी है। कितने लोग जानते हैं पांचवा सपोर्ट कौन सा है? अब जब मैं आपको बताऊंगा कि एक सपोर्ट लेवल है तो ईमानदारी से आपको बताना है कि कितने लोगों को यही लग रहा था कि मैं इसी का डिस्कशन करने वाला हूं। दरअसल जिसने लास्ट वाली वीडियो देखी है उसे पता होगा कौन सा सपोर्ट लेवल है। यहाँ पे हमने एक सपोर्ट लेवल ड्रॉ किया था कि मार्केट काफी दिनों से इसकी रेस्पेक्ट कर रहा है। यहीं पे ये वाला सपोर्ट जोन, ये वाले सपोर्ट जोन हमने डिस्कस किए थे कहीं में, ये हमने निफ्टी फिफ्टी में भी डिस्कस किए थे, निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में भी डिस्कस किए थे और बैंक निफ्टी में भी डिस्कशन किए थे। समझ में आ गया पांचवा सपोर्ट कौन सा है? तो अगर इतने सपोर्ट नजदीकी बैठे हुए हैं तो खुद सोचो कि भाई नेगेटिव साइड जाना समझदारी है कि बेवकूफी है? भाई मेरे हिसाब से तो बेवकूफी है। दूसरा ट्रेंड भी ओवरऑल अभी देखो, अगर छोटे टाइम फ्रेम पे देखें नेगेटिव ट्रेंड नहीं है अभी भी। एक तो नीचे मल्टीपल सपोर्ट बैठे हुए, ऊपर से ट्रेंड भी पॉजिटिव है। अगर एक छोटे टाइम फ्रेम पे देखें तो बेहतर क्या डिसीजन निकल के आता है। अगर नेगेटिव साइड जाना भी पड़ गया तो हाफ क्वांटिटी में जाना है, प्रॉपर स्टॉप लॉस को फॉलो करना है। दूसरी बात, अगर इस जोन में जाके मार्केट साइडवेज होने की कोशिश करे, ट्रेड में एकदम एग्जिट मार लेना, क्योंकि अगर साइडवेज चला गया वो आपके प्रीमियम को खाता रहेगा, आपको एक अपॉर्चुनिटी नहीं दे पाने का।
चीजें क्लियर हो गई। अगला डिस्कशन करते हैं। अगर अब मार्केट ने फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया तो प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर चलने दो, बल्कि मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा बेहतर ये रहेगा फिफ्टीन का जो डे लो है इसका भी ब्रेकआउट होने दो। अगर फिफ्टीन के डे लो का ब्रेकआउट मिलता है तो जो ये रेजिस्टेंस लाइन है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन जाएगी। इसका आपको ब्रेकआउट मिलता है जो सिक्सटीन का डे हाई है ये आपके लिए अगला रेजिस्टेंस बन जाएगा, बनने की पॉसिबिलिटी रहेगी। वहीं पे अगर आपको गैप अप ओपनिंग मिल जाती है, दोस्तों गैप अप ओपनिंग का डिस्कशन करने से पहले मैं आपको बता दूं आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर आपको गैप अप ओपनिंग का सिनेरियो दिखाई देता है तो आप सिर्फ और सिर्फ इस रेजिस्टेंस लाइन पे फोकस करेंगे। इस रेजिस्टेंस लाइन से कितनी दूर या कितनी नजदीक आपको मार्केट गैप अप ओपन होता हुआ दिखाई दे रहा है, आप उसी चीज पे फोकस करेंगे। अगर मार्केट इसी के आसपास ही आपको गैप अप ओपन होता हुआ दिखाई दे रहा है, इसका मतलब मार्केट ज्यादा बड़ी गैप अप ओपनिंग दे चुका, तो ट्रेड को अवॉइड करना, अपना ट्रेडिंग डे हाई मार्क करना, ट्रेडिंग डे लो मार्क करना और फिर देखना इस ट्रेंड लाइन पे मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है। अगर रिजेक्शन ले रहा है तो नेगेटिव अपॉर्चुनिटीज पे फोकस करना, क्योंकि नीचे आपको सपोर्ट की पॉसिबिलिटी पता लग जाएगी। एक सपोर्ट जोन ये बनेगा, previous day closing, previous day low और ये ट्रेंड लाइन, और नीचे फोर्टी फोर थाउजेंड वन हंड्रेड और उसके नीचे फोर्टी फोर थाउजेंड। चीजें क्लियर होगी। वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप डाउन ओपनिंग दे देता है, जैसे कि मैंने आपको नीचे बताया, नीचे आपके लिए मल्टीपल सपोर्ट हो जाएंगे। अगर मार्केट गैप डाउन ओपनिंग दे रहा है, इन सपोर्ट जोन में कहीं भी दे दे, तो आपको ना तो पॉजिटिव साइड जाना है ना ही नेगेटिव साइड जाना है। नेगेटिव साइड आपको तब जाना है जब मार्केट फोर्टी फोर थाउजेंड का ब्रेकडाउन देके नीचे प्राइस सस्टेन कर जाएगा। पॉजिटिव साइड आपको कब जाना है? पॉजिटिव साइड आपको तब जाना है जब मार्केट प्रीवियस डे क्लोजिंग का ब्रेकआउट देके ऊपर मोमेंटम दिखाने लग जाएगा। दोस्तों मैं आपको लास्ट में फिर से याद दिला रहा हूं कि फिफ्टी परसेंट का ऑफर अभी भी चला हुआ है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहा है, आपके लिए कितने हेल्पफुल है। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.